Become system administrator in 2024 की playlist में एक बार फिर से welcome है आपका। I manjeetrawat, your online instructor. Recently हमने लगभग इसमें सभी टॉपिक्स जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनको अपलोड किया है। अगर आप इस playlist में, uh, playlist को ओपन करके चेक करेंगे तो अप टू 42 वीडियोस आपको इस playlist में मिल जाएंगी। ये 42 वीडियोस इनफ है to prepare our self to become a systemadministrator. So we have enough content. तैयारी करने के लिए अपने पास अच्छा खासा कंटेंट है। अगर हम डेडिकेशन के साथ इन सभी वीडियोस को प्रॉपर तरीके से देखते हैं और उनसे रिलेटेड प्रैक्टिकल को इंप्लीमेंट करके चेक करते हैं तो definitely 100% we are able to crack the interview of any systemadministrator और senior systemadministrator. Agenda of this session, so ये समरी है कि हमने आपको क्या-क्या डिस्क्राइब किया है अपने इस पूरी की पूरी playlist में आपको क्या-क्या मिलेगा उसकी लिस्ट, साथ ही साथ इंटरव्यू के प्रिपरेशन। अगर आप अपने आप को प्रिपेयर करना चाहते हो to crack the interview of systemadministrator तो आ, ये वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल रहेगी, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको ए टू जेड गाइड करने वाले हैं कि कैसे आप तैयारी करेंगे, आ, कौन से टॉपिक पे आपको ज्यादा फोकस रखना है, रिज्यूमे कैसे आपको तैयार करना है, रिज्यूम्स के अंदर, रिज्यूम के अंदर कौन-कौन से टॉपिक या कंटेंट को आपको मेंशन करना है और कैसे एक अच्छा रिज्यूमे क्रिएट करके हम अपने जो भी जॉब पोर्टल्स हैं वहां पे अपलोड करना और साथ ही साथ कंपनी की वेबसाइट पे जाकर के, कैरियर वाले पेज पे जाकर के हम वहां पे डायरेक्टली ईमेल भी करेंगे, right. So this is our agenda. ये सारी चीजें हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो मूव करते हैं, पहले डिस्क्राइब करते हैं प्रिपरेशन के लिए आपके पास क्या-क्या चीजें होनी चाहिए, क्या-क्या चीजें आप तैयारी करेंगे, फोकस किस पे रहेगा, and then will also discuss about some interview question कि ये क्वेश्चन आपके इंटरव्यू के टाइम पे मे बी कि पूछ सकते हैं, राइट। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उन पे हम डिस्कस करेंगे। मूव करते हैं, बट उसके पहले अगर आप नए हमारे यूट्यूब चैनल पे पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो do subscribe, because Teach Me Cloud एक single technical training based YouTube channel है जो आपको 100% लाइव प्रैक्टिकल की वीडियो प्रोवाइड करता है बिना किसी स्टेप को स्किप किए हुए। मूव करते हैं अपनी स्क्रीन पे और एजेंडा क्लियर है हमारा। Become systemadministrator in 2024, this is our agenda और इसमें हम बात करने वाले हैं इंटरव्यू प्रिपरेशन के लिए। सबसे पहले हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये बनती है कि पहले हम अपने क्वेश्चन को ना डेस्कटॉप ट्रबल शूटिंग, ठीक है, अपने क्वेश्चन को तीन पार्ट में इनके परसेंटेज को डिवाइड कर देते हैं। दूसरा है हमारा विंटेल, विंटेल इन the sense आपका एक्टिव डायरेक्टरी, और तीसरा है एम एस थ्री सिक्सटी फाइव जिसको हम माइक्रोसॉफ्ट थ्री सिक्सटी फाइव या ऑफिस थ्री सिक्सटी फाइव के नाम से जानते हैं, राइट। ये तीन पार्ट हैं और ये इन तीनों पिलर के पिलर से ही हम अपने आप को प्रिपेयर करेंगे to, to, to crack the interview related to the systemadministrator, ठीक है। अब क्वेश्चंस की बात कर लेते हैं। डेस्कटॉप ट्रबल शूटिंग में आपको क्या-क्या पॉइंट तैयार करने हैं। सबसे पहले आप डेस्कटॉप और लैपटॉप में जो बेसिक इश्यूज हैं, ठीक है, laptop and desktop basic issues पे आप काम करोगे।
अब बेसिक इश्यूज कौन कौन से हो सकते हैं? System स्लो परफॉर्मेंस हो सकता है, ब्लू स्क्रीन ऑफ डेथ हो सकता है, इंटरनेट नहीं चल रहा है, ये एक प्रॉब्लम हो सकती है। आप अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप से शेयर प्रिंटर को एक्सेस नहीं कर पा रहे हो या प्रिंटिंग नहीं दे पा रहे हो, राइट, एप्लीकेशन नहीं इंस्टॉल हो रहा है या फिर कोई भी सॉफ्टवेयर आप इंस्टॉल नहीं कर पा रहे हैं। So these types of part are considered as a basic issues related to desktop. दूसरा, बेसिक ऑफ नेटवर्किंग, जो आपका नेटवर्क का कॉन्सेप्ट है, बेसिक ऑफ नेटवर्किंग में आपको क्या-क्या मिल, मिल सकता है, क्वेश्चन में क्या-क्या मिल सकता है। एक तो जो वाईफाई रूटर होता है ना, you should know about how to configure WiFi router. आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि आपको आईपी एड्रेसिंग के बारे में मालूम होना चाहिए, आपको वीपीएन का कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि वीपीएन कितने तरीके से होते हैं। I am not going to, I am talking about the theoretical part. Practically अगर आप इंप्लीमेंट नहीं कर पा रहे हो बट आपका थ्योरेटिकल पार्ट जो है वो स्ट्रांग है related to the VPN, then we are able to manage it. Second, data का शेयरिंग करना। जो हमारे पास डेटा शेयरिंग है उनके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए कि आप डेटा को कैसे मैनेज करेंगे, कैसे शेयर करेंगे एक मशीन से दूसरे मशीन के ऊपर। सो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको माइंड में रखने हैं। और प्रिंटर मैनेजमेंट, प्रिंटर मैनेजमेंट की बात करें तो प्रिंटर मैनेजमेंट में आपका आ जाता है network printer, share printer, local printer, तीनों तरीके के प्रिंटर को आप किस तरीके से मैनेज करते हो। नंबर थर्ड, मेल मैनेजमेंट। ठीक है, मेल मैनेजमेंट में यहाँ पे हम इसको इस पार्ट में इसलिए रख रहे हैं क्योंकि यहाँ पे हम आउटलुक के बारे में बात करें कि जो बेसिक इश्यूज आते हैं ना, बेसिक सॉल्यूशन, ठीक है, अबाउट ईमेल्स कि आउटलुक नहीं काम कर रहा है, आउटलुक को सेफ मोड में कैसे लॉगिन करते हैं, ओपन करते हैं, राइट, या ईमेल सेंड नहीं हो रही, अटैचमेंट आप डाउनलोड नहीं कर पा रहे हो, तो ये सारा पॉइंट आपको ईमेल मैनेजमेंट में आना चाहिए। नंबर चार, disk and storage. Disk and storage के केस में जो क्वेश्चन बनता है वो है आपका सबसे पहले फैट System, दूसरा है रेड System, तीसरा है पार्टीशन, है ना। तो ये सभी पॉइंट्स आपको माइंड में रखने हैं कि ये सभी पॉइंट्स पे हमें टास्क परफॉर्म करने हैं। ये सभी बातें हो गई डेस्कटॉप से रिलेटेड, ये आप प्रिपेयर करेंगे अच्छे तरीके से। दूसरा, अब बात करते हैं विंटेल की। तो विंटेल क्या है? ये आपका विंडोज सर्वर की बात कर रहे हैं, ठीक है, विंडोज सर्वर की बात कर रहे हैं, जो भी सर्वर ऑपरेटिंग System आपके पास है उनकी हम बात कर रहे हैं। पहला, installation of AD, install Active Directory, ठीक है, हमें मालूम होना चाहिए स्टेप्स की हम किस तरीके से एक्टिव डायरेक्टरी को इंस्टॉल करते हैं, ठीक है।
Happy happy happy. Mic on हो जाता है। आवाज़ आ रही है ना अभी?
Install Active Directory domain services, right? We should know about the method ADDS का इंस्टॉलेशन प्लस दूसरे नंबर पे व्हाट इज एडी, जो कॉमन क्वेश्चन है, इंटरव्यू पूछता है आपसे। एफएसएमओ रोल का आप प्रिपरेशन कर लेंगे, एफएसएमओ रोल्स क्या होता है और कैसे इनको ट्रांसफर किया जाता है। नंबर चार, अगले स्टेप की अगर हम बात करें तो अगला जो पॉइंट है which is related to the DNS, you should know about the DNS. Number छह डीएचसीपी और one of important part related to server backup. You, your responsibility, we should know about the concept of server backup. So ये कॉमन सा पार्ट है, बाकी आप playlist में जाकर के चेक करेंगे। ये तो हमने आपको बेसिक बताया, playlist में बहुत सारी इंफॉर्मेशन अवेलेबल है जिसको आप यूज करके, जिसको चेक करके आप अपनी एक्टिविटी को मैनेज कर पाएंगे। अब आ जाते हैं ईमेल सर्विसेज की बात करते हैं, राइट। ईमेल सर्विसेज के अंदर आपको तैयारी करनी है like as you should know about Exchange, कि एक्सचेंज सर्वर कैसे काम करता है। You should know about Microsoft 365, 365 licenses, right. कितने तरीके के लाइसेंसेस होते हैं और उन लाइसेंस की किस तरीके से हम इस्तेमाल करेंगे। You should know about all options are available in users properties. User की प्रॉपर्टीज पे जो ऑप्शंस दिखाई पड़ रहे हैं उनके बारे में भी आपको मालूम होना चाहिए। नेक्स्ट, अगले पॉइंट की अगर हम बात करें, ये तो हो गया कॉमन सा पार्ट। और next Microsoft Entra ID. The meaning of Microsoft Entra ID which is considered as a Azure AD, इसको हम Azure AD में पार्ट से जानते हैं। नंबर नेक्स्ट, अगले पॉइंट की अगर हम बात करें तो you should know about shared mail box, ठीक है, और uh, अगला डिस्ट्रीब्यूशन लिस्ट, डीएल वगैरह के बारे में भी हमें मालूम होना चाहिए। बाकी का कंटेंट हमारे इस पर्टिकुलर playlist के अंदर आपको मिल जाएगा जो आपकी हेल्प करेगा to understand about the concept of these services. ये बात हो गई अपने पास किसकी, अबाउट द क्वेश्चंस कि आप अपनी तैयारी कौन-कौन से एरिया में करेंगे, means about the Wintel, desktop and something, ये सारा पार्ट हो गया। अब अगले पॉइंट पे अगर हम बात करते हैं तो अगला जो पॉइंट है वो है रिज्यूम राइटिंग, ठीक है। In case of resume writing आपको at least two and two and half pages का रिज्यूमे क्रिएट करना है, right. Two and two and half pages का, दो से ढाई पेज का आपके पास होना चाहिए, डिपेंड अपॉन The experience. तो आपका जो फॉर्मेट होगा वो फॉर्मेट पे बात कर लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये अपना पेज वन है, राइट। तो पेज वन में आपको क्या करना है, इस लेफ्ट कॉर्नर पे, राइट, इस लेफ्ट कॉर्नर पे अपनी सारी इंफॉर्मेशन ए बी सी और जो आपके पास सर्टिफिकेशन है, like you are M C S A certified for example, या आपके पास एज्योर का सर्टिफिकेट है, या आपके पास ऑफिस 365 का सर्टिफिकेट है, ये सारी इंफॉर्मेशन आप यहाँ पे फिलअप कर देंगे कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल आईडी के साथ साथ। एंड then उसके बाद जो पहला पेज आएगा आप अपने स्ट्रेंथ के बारे में बताएंगे, डिस्क्राइब करेंगे। देन जो दूसरा पेज है वहां पे हम डिस्कस करेंगे अबाउट our technologies, कौन कौन सी टेक्नोलॉजीज आपको आती है बेसिकली, उन सब की लिस्ट, सारे कंटेंट कि आपको विंटल में आता है, डेस्कटॉप में आप ट्रबल शूटिंग ऑफिस 365 का पार्ट आपको अच्छे से आता है, लाइक that, ये सारी इंफॉर्मेशन आप यहाँ पे फिलअप करेंगे। देन ये कंप्लीट करने के बाद पेज नंबर टू पे जो इंफॉर्मेशन रहेगी आप स्टार्ट करेंगे एक्सपीरियंस से। जो भी आपका एक्सपीरियंस है, एग्जिस्टिंग एक्सपीरियंस है, जो करंट कंपनी है उसकी इंफॉर्मेशन पहले रहेगी सबसे, देन उसके बाद दूसरी, तीसरी, जितने भी कंपनीज में आपने काम कर रखा है उनकी लिस्ट आप तैयार करेंगे, बट स्टार्टिंग करेंगे अपने करंट ऑर्गेनाइजेशन से। ये कंप्लीट करने के बाद अगर आपने कोई प्रोजेक्ट किया है, any kind of live project आपने हैंडल किया है, प्रोजेक्ट कुछ भी हो सकता है, आपने किसी कंपनी के लिए डोमेन सेटअप कर रखा है which is consider as a project, आपने किसी कंपनी का ईमेल माइग्रेट कर रखा है या एक्सचेंज को हाइब्रिड बना रखा है, तो वो भी आपका कंसीडर किया जाएगा एज ए प्रोजेक्ट। तो जो भी प्रोजेक्ट आपने इंप्लीमेंट किए हैं उनकी लिस्ट आप प्रोवाइड करेंगे और सबसे लास्ट में आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन होगी, ठीक है, जिसमें हॉबीज वगैरह आप सारे चीज मेंशन करेंगे। तो ये आपका फॉर्मेट बनेगा। आप टाइम लगाओ इसमें, because you know that resume की वजह से ही हमारे हमारे पास कॉल्स आती हैं, तो हमारे जितना बेटर रिज्यूमे रहेगा, जितने सारे कंटेंट हम वहां पे जेन्युइन फिलअप करेंगे, उसके अकॉर्डिंग हमें कॉल्स रिसीव होंगे। सो दैट्स इट गाइज, आज के लिए इतना ही। एंड आप इस playlist में तैयारी करते रहो और बहुत ही जल्द हम आप अपने मोबाइल एप्लीकेशन और यूडेमी पे एक प्रीमियम कोर्स लॉन्च करने वाले हैं, which is Azure virtual desktop. Premium course इसलिए क्योंकि इसमें हमने मनी बैक गारंटी रख रखा है कि कोर्स भी बहुत नॉर्मल है। अगर नॉर्मल मार्केट में करने जाएंगे एवीडी का, तो जो रेपुटेड ऑर्गेनाइजेशन है, जो ट्रेनिंग प्रोवाइडर है, forty two forty five thousand उसका कोर्स फी है। और मतलब नॉर्मल इंस्टीट्यूट में तो ये बहुत कम ही चांसेस है कि एवीडी का क्लास आपको मिले। हमारे पास जो ऑनलाइन क्लासेस वो फिफ्टीन थाउजेंड की है, बट इस रिकॉर्डेड सेशन में अभी इन प्रोग्रेस है, इस रिकॉर्डेड सेशन को हम बहुत ही नॉर्मल कॉस्ट में लॉन्च करने वाले हैं with money back guarantee ten days के लिए, कि दस दिन तक आप उसको चेक करिए, कंटेंट को चेक करिए। इफ़ यू फील कि आपके लिए कंटेंट नहीं है then I refund your amount, जो भी होगा, एक्स वाई जी अमाउंट जो भी होगा। सो, बहुत ही जल्द लॉन्च करने वाले हैं। Stay tuned with Teach Me Cloud और मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक के लिए do subscribe your own Teach Me Cloud YouTube channel. Bye bye.